ओम सिद्धिगंधर्व यक्षाद्यैर् असुरैर्मरैरपि सेव्यमाना यदा भूयात् सिद्धिदा सिद्धिदायिनी। अर्थात नवरात्र की नवम mata siddhidatri चार भुजाओं वाली हैं। इनका वाहन सिंह है। ये कमल पुष्प पर भी आसीन होती हैं। इनकी दाहिनी ओर के ऊपर वाले हाथ में गदा और नीचे वाले हाथ में चक्र विद्यमान है। बाईं ओर कमल पुष्प है और शंख है। नवरात्र की नौवीं शक्ति का नाम सिद्धिदात्री है। ये सभी प्रकार की सिद्धियों को देने वाली हैं। नवरात्र के नौवें दिन इनकी उपासना की जाती है। इस दिन शास्त्रीय विधि-विधान और पूर्ण निष्ठा के साथ साधना करने वाले साधक को सभी सिद्धियों की प्राप्ति हो जाती है। इस देवी के दाहिनी तरफ नीचे वाले हाथ में चक्र, ऊपर वाले हाथ में गदा तथा बाईं तरफ के नीचे वाले हाथ में शंख और ऊपर वाले हाथ में कमल का पुष्प है। इनका वाहन सिंह है और यह कमल पुष्प पर भी आसीन होती हैं। नवरात्र में यह अंतिम देवी हैं। हिमाचल के नंदापर्वत पर इनका प्रसिद्ध तीर्थ स्थान है। इनकी पूजा करने से बाकी देवियों की उपासना भी स्वयं ही हो जाती है। यह देवी सर्व सिद्धियां प्रदान करने वाली देवी हैं। उपासक या भक्त पर इनकी कृपा से कठिन से कठिन कार्य भी आसानी से संभव हो जाते हैं। अणिमा, महिमा, गरिमा, लघिमा, प्राप्ति, प्राकाम्य, ईशित्व और वशित्व आठ सिद्धियां होती हैं। इसलिए इस देवी की सच्चे मन से विधि-विधान से उपासना-आराधना करने से यह सभी सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं। माँ सिद्धिदात्री की जय। नवरात्रि के नवे रूप में सिद्धिदात्री माता का पूजन हम करते हैं। ये ज्ञान व बोध का प्रतीक है, जिसे जन्म जन्मांतर की साधना से पाया जा सकता है। इसे प्राप्त कर साधक परम सिद्ध हो जाता है। इसीलिए माता जी को सिद्धिदात्री कहते हैं। भगवान शिव ने भी इन देवी की कृपा से यह तमाम सिद्धियां प्राप्त की थी। इन देवी की कृपा से ही शिव जी का आधा शरीर देवी का हुआ। इसी कारण शिव अर्धनारीश्वर नाम से भी प्रसिद्ध हुए। विधि-विधान से नौवें दिन इन देवी की उपासना करने से सिद्धियां प्राप्त होती हैं। इनकी साधना करने से लौकिक और परलौकिक सभी प्रकार की कामनाओं की पूर्ति हो जाती है। माँ के चरणों में शरणागत होकर हमें निरंतर नियमनिष्ठ होकर उपासना करनी चाहिए।
इन देवी का स्मरण, ध्यान, पूजन हमें इस संसार की असारता का बोध कराते हैं और अमृत पद की ओर ले जाते हैं। आयुर्वेद में mata siddhidatri को शतावरी नामक औषधि को प्रदान करने वाली माता के रूप में जाना या पूजा जाता है। यह बल, बुद्धि और विवेक के लिए उपयोगी औषधि है। इन, इस औषधि को नारायणी शतावरी भी कहते हैं। जय हो mata siddhidatri की जय हो। आज इस प्रकार नवरात्र के नौ दिन पूर्ण हुए। मुझे अपनी इस श्रृंखला को आज मैं समाप्त करने जा रहा हूँ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा, प्रणाम।